हेलो नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है हमारे Bhartiya knowledge चैनल पर। आज हम आपको बताएंगे sapne_me_aam देखने का क्या मतलब होता है, sapne_me_aam khane का क्या मतलब होता है, सपने में कच्चा आम देखने का क्या मतलब होता है, sapne_me_hra aam देखने का क्या मतलब होता है, sapne_me_aam का ped dekhne का क्या मतलब होता है, sapne_me_aam todne का क्या मतलब होता है, sapne_me_aam kaatne का क्या मतलब होता है, sapne_me_aam का जूस पीने का क्या मतलब होता है। इसी प्रकार की विभिन्न अवस्थाओं के बारे में हम आपको जानकारी देंगे। इसलिए आपसे अनुरोध है कि वीडियो पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट के ज़रिए अवश्य पूछिए, हम कोशिश करेंगे आपके सवालों का सही सही जवाब दे सकें। अब बात कर लेते हैं sapne_me_aam देखने का क्या मतलब होता है और यह सपना शुभ होता है या अशुभ होता है। तो मैं आपको बता दूं, यह सपना बहुत ही शुभ माना जाता है, लेकिन एक यह सपना कुछ अवस्थाओं में अशुभ भी माना जाता है। लेकिन शुभ या अशुभ इस बात पर निर्भर करता है कि सपने में आपने कौन सी अवस्था में आम देखा है, कौन सी स्थिति में आपको सपना दिखाई दिया है या आपने सपना कौन सी स्थिति में देखा है। जैसे कि अगर आपने सपना देखा है कि आपने आम खाया और वह आम खराब है तो यह सपना अशुभ होता है। वहीं अगर आप आम पीला देखते हैं या उसको खाते हुए देखते हैं या उसका जूस पीते हुए देखते हैं तो यह सपना शुभ माना जाता है। अब बात कर लेते हैं कौन सी अवस्थाओं में सपने का कौन सा अर्थ निकलता है। जैसे कि अगर आप सपने में पका हुआ आम देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है। अगर आप सपने में पका हुआ आम देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आप जिस भी कार्य हेतु प्रयासरत हैं, जिस भी कार्य को आप करने की मंशा रखते हैं या कोशिश कर रहे हैं, निकट भविष्य में वो कार्य आपका सिद्ध हो सकता है। उसका आनंद आपको आने वाले समय में मिलेगा और आपका फल बहुत ही आनंद पूर्ण होने वाला है। अब बात कर लेते हैं सपने में हम अगर हरा आम देखते हैं, कच्चा आम देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है। यदि आप sapne_me_hra aam देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि आप जो भी कार्य कर रहे हैं, जो इसके लिए आप प्रयासरत हैं, वो आपका कार्य सही दिशा में जा रहा है। आने वाले समय में आपको अच्छा फल प्राप्त हो सकता है। अगर इसी तरीके से मेहनत करते रहे तो आपको आने वाले समय में सफलता सौ परसेंट मिल सकती है। इसलिए निराश ना होइए और कार्यरत रहिए। आने वाले समय में आपका जो कच्चा आम है वो परिपूर्ण होकर आपको पककर आपको आनंदपूर्ण फल दे सकता है। इस सपने का अर्थ होता है। अब बात कर लेते हैं sapne_me_aam khane का क्या मतलब होता है। यदि आपने सपने में पका हुआ आम देखा है और आप उसको खाने का जो है आनंद उठा रहे हैं सपने में, तो इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आपको आनंद की अनुभूति हो सकती है।
अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपको व्यापार में बहुत बढ़िया जो है लाभ मिल सकता है। अगर आप एक स्त्री हैं तो आपको पुत्र प्राप्ति हो सकता है। अगर आप एक अविवाहित हैं तो आने वाले समय में आपके लिए विवाह हेतु रिश्ता आ सकता है। अगर आप एक स्त्री हैं और अविवाहित हैं तो आने वाले समय में आपको जीवन साथी की प्राप्ति हो सकती है। यह सपना इस बात को दर्शाता है। अब बात कर लेते हैं कि सपने में हम आम खाते हैं या सपने में हम आम का जूस पीते हैं तो इसका क्या मतलब होता है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप यह सपना देखते हैं जिसमें आप आम को खाते हैं और आम का जो है जूस पीते हैं तो ये बहुत ही शुभदायक सपना होता है। इसका मतलब ये होता है कि आने वाले भविष्य में सफलताएं आपके पैर चूमेंगी और आपको बहुत ही कम मेहनत में अच्छे फल प्राप्त हो सकते हैं। जैसे कि अगर आप व्यापारी हैं तो आने वाले समय में आपको व्यापार में भर भर के लाभ होंगे और आपको हो सकता है कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट भी मिल जाए। वहीं अगर आप नौकरी पेशा व्यक्ति हैं, नौकरी करते हैं और चाहते हैं कि आने वाले समय में आपको प्रमोशन मिल जाए तो आपके लिए आने वाले समय में यह खुशखबरी जल्द ही आ सकती है। आपको प्रमोशन मिल सकता है या आपको कहीं नौकरी से दो कहीं और से ऐसा प्रस्ताव आ सकता है जिसमें आपकी सैलरी अच्छी खासी इंक्रीज हो सकती है। अब बात कर लेते हैं, यह सपना अगर स्त्री देखती हैं तो उनका क्या मतलब, उनके लिए यह सपना क्या मायने रखता है। अगर यह सपना स्त्री देखती हैं तो उनके लिए भी ये सुखद सपना माना जाता है। ऐसा माना जाता है आने वाले समय में उनको भी बहुत ही कम प्रयास में अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं, अच्छा उनको जो है बेनिफिट मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं सपने में हम आम को सड़ा हुआ देखते हैं या गला हुआ देखते हैं, उसमें देखते हैं कि कीड़े पड़े हुए हैं तो इसका क्या मतलब होता है। यदि आप सपने में देखते हैं कि आम जो हैं आपने रखे हैं, उनमें कीड़ा पड़ चुका है, उसमें बदबू आ रही है और आप उनको फेंकना चाहते हैं तो इसका मतलब है कि आने वाले समय में आप जो भी कार्य करने की मंशा रखते हैं, आप जिस कार्य हेतु प्रयासरत हैं तो आने वाले समय में उसमें आपको बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। आपके सगे संबंधी आपके साथ विश्वासघात कर सकते हैं। आपको इस बात को लेकर सावधान रहना चाहिए क्योंकि आने वाले निकट भविष्य में आपको आर्थिक हानि के योग बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। इस सपने का अर्थ होता है। अब बात कर लेते हैं सपने में पेड़ से आम तोड़ने का क्या मतलब होता है। यदि आप सपने में देखते हैं कि आप आम का जो है फल पेड़ से तोड़ रहे हैं तो इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे। वह रास्ता सीधा हो या उल्टा हो, इससे आप गुरेज नहीं करेंगे और अपना जो है फल, अपना जो टारगेट है वो अचीव करके ही रहेंगे।
अब बात कर लेते हैं कि अगर आप सपने में देखते हैं कि आम का पेड़ है, उस पर बहुत सारे फल लगे हुए हैं, तो यह सपना बहुत बढ़िया होता है। इसका मतलब होता है अगर आप अविवाहित हैं तो आपके बहुत सारे रिश्ते आएंगे। अगर आप स्त्री हैं तो हो सकता है कि आपको आने वाले समय में धन प्राप्ति के योग बने या आपको पुत्र प्राप्ति के भी योग बन सकते हैं। वहीं अब बात कर लेते हैं, यदि ये सपना व्यापारियों को आता है तो उनको भर भर के धन लाभ हो सकता है। अगर यह सपना एक बिजनेसमैन के बजाय नौकरी पेशा का है तो उसको प्रमोशन मिल सकता है। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा।